अस्सलाम वालेकुम to all, welcome back to my YouTube channel and welcome back to another video. I hope you all are doing great. So friends, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ फुल high coverage foundation जिस तरह से सैलून्स में फुल बेस रेडी की जाती है उसका मेथड साथ शेयर करूँगी और साथ साथ आप प्रो कंसीलर्स को किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, ये शेड्स किस किस प्रॉब्लम और पर्पज़ के लिए यूज़ होते हैं, उनका भी फुल डिटेल रिव्यू आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। सो अगर आप लोग मेरे चैनल पर नहीं हुए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट में अपना सजेशन एंड रिक्वेस्ट को भी ज़रूर ड्रॉप कीजिएगा। <clears throat> सबसे पहले इन तीनों प्रो कंसीलर्स की बात की जाए तो कुछ इस तरह की पैकेजिंग में ये आपको रिसीव होता है और इसमें आपको डिफरेंट शेड्स मिलेंगे। बट ये जो तीन शेड्स हैं ना, ये काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन है स्पेशली एशियन स्किन टोन के लिए, जो मीडियम पाकिस्तानी लोगों के शेड होते हैं ना, उस तरह के कॉम्प्लेक्शन पे ना काफ़ी सूट करता है, चाहे आपका जो रंग है वो फेयर हो, नॉर्मल हो या डल कलर हो, तो एशियन स्किन टोन के लिए ना ये तीनों शेड्स बहुत बेस्ट हैं। और नॉर्मली यही वाले यूज़ होते हैं, बाकी इसमें पर्पल भी मिलता है बट वो बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा फेयर स्किन पे ज़्यादा, मतलब वो इतना यूज़ नहीं होता है यहाँ पे। ये तीन शेड ज़्यादा बेस्ट जो है ना एशियन स्किन टोन पे यूज़ होते हैं। सबसे पहली बात की जाए तो ये ऑरेंज कंसीलर जिसको हम सबसे पहले यूज़ करते हैं, तो ये कैंसिल आउट करता है ब्लू ब्लैक कलर को, जैसे कि आ, आपके डार्क सर्कल्स हैं फेस पे, जितना भी डार्क एरिया है, पिगमेंटेशन है, जैसे कि लिप्स के अराउंड होता है, आइज़ के अराउंड होता है। इसके अलावा अगर पूरे फेस पे कहीं पे भी पिगमेंटेशन है या डार्कनेस है, ब्लैक है, तो वहाँ पे ये कंसीलर, ये वाला जो कंसीलर है यूज़ होता है ऑरेंज कलर का। कुछ इस तरह का पीची सा ऑरेंज शेड है। काफ़ी ज़्यादा लोग ना लिपस्टिक यूज़ करते हैं, बट एक तो ना तो लिपस्टिक में इस तरह के शेड आते हैं ब्राउनिश और ऑरेंज टाइप, ठीक है, और वो उनका जो है ना फार्मूला बहुत ही मतलब लिक्विड सा होता है, वो मेकअप करने के बाद बह जाती है। तो मतलब आप कंसीलर ही यूज़ करें तो ज़्यादा बेस्ट होता है, क्योंकि जो इसका टेक्सचर है ना वो बिल्कुल एक फाउंडेशन की तरह है, या आपकी स्किन के अंदर जो है ना बिल्कुल फाउंडेशन की तरह सेट हो जाती है, जबकि जो लिपस्टिक है ना वो ऊपर ऊपर ऑयल बेस होती है और स्किन ख़राब हो जाती है और मेकअप उससे जो है ना हमारा ख़राब हो जाता है। तो कुछ इस तरह का ना इसका मतलब बिल्कुल फाउंडेशन की तरह ब्लेंडिंग है इसकी, बहुत अच्छी है। अच्छा, आपने इसको अप्लाई करना है वहाँ वहाँ जहाँ पे आपके डार्क सर्कल्स हों, या अगर आपकी पूरी स्किन पे पिगमेंटेशन है या आपकी फाउंडेशन का कलर बहुत ज़्यादा लाइट है, तो आप इसको अपने पूरे फेस पे भी अप्लाई कर सकते हैं। कुछ ऐसे लोग होते हैं ना जिनको बहुत ज़्यादा फेयर फाउंडेशन नहीं पसंद होती, बिल्कुल वो नेचुरल, तो आप इसको बहुत ही लाइट से अपने पूरे फेस पे भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आपने इसको पिगमेंटेशन पे अप्लाई करना है, यानी कि डार्क सर्कल्स हो जहाँ पे ब्लू ब्लू और ब्लैक स्किन होती है, ठीक है, डार्क ब्राउन स्किन होती है, डार्क सर्कल्स पे। अब बात की जाए ग्रीन वाले कंसीलर की, तो ये हम यूज़ करते हैं, ये कैंसिल आउट करता है रेड शेड को। जैसे कि अगर आपके फेस पे ब्लैमिशेस हैं, चिक्स वगैरह पे अक्सर लोगों के होते हैं, या कोई रेड रेड दाने हैं, अगर सिर्फ दाने हैं ना तो आपने सिर्फ इसको अपने पिंपल के अराउंड अप्लाई करना, पूरे फेस पे अप्लाई नहीं करना। अगर ब्लैमिशेस बहुत ज़्यादा हैं आपके चिक्स के अराउंड तो आप अपनी चिक्स वाले एरिया पे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब बात की जाए ये बेज वाले की, तो ये आप एज अ फाउंडेशन भी यूज़ कर सकते हैं। देख लें इसका जो शेड है ना फाउंडेशन की तरह, और काफ़ी अच्छा इसका सेटर है ना, थोड़ा येलो टोन जिन लोगों को पसंद होता है, फेयर स्किन टोन पे ये काफ़ी बेस्ट जाएगा। बाकी ये जो है ऑरेंज कंसीलर, इसको आप इस तरह से फाउंडेशन के अंदर मिक्स करके भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपकी फाउंडेशन बहुत ज़्यादा फेयर आ गई है, आपकी स्किन टोन पर नहीं जा रही, तो आप इस तरह से। बाकी येलो कंसीलर को आपने क्या करना है कि जहाँ जहाँ पे भी आपने ये करेक्टर यूज़ किया ना, वहाँ पे पहले येलो कंसीलर के साथ उसको सेट कर लेना, ठीक है, ताकि जो फाउंडेशन है ना उसकी एक बेस रेडी हो जाए। इसके बाद इसके ऊपर हमने अपनी फाउंडेशन स्टिक या जो भी आप बेस यूज़ करते हैं वो अप्लाई करनी है। इस तरह से इसको अच्छी तरह से ब्लेंड करना है, स्किन के अंदर बिठा लेना है एंड then two three minutes आपने वेट करना, उसके बाद फाउंडेशन अप्लाई करनी है, ठीक है। और इसको बिल्कुल भी आपने ना डैप डैप करना है, ऐसा नहीं है कि स्किन पर रगड़ना, उस तरह से ये हट जाएगी। अब बात की जाए फाउंडेशंस की, तो यहाँ पे मैं मिस रोज़ की फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ, जो मीडियम कवरेज है, बिल्डअप कवरेज है। आप इसको जितना ज़्यादा लगाएंगे कवरेज होती रहेगी। अच्छा, आपने ना इसको पूरे फेस पे पहले स्प्रेड करना है फाउंडेशन को, फिर डैम ब्यूटी ब्लेंडर के साथ ना इसको डैप डैप मोशन में आपने करना है। ऐसे नहीं करना कि आप यूँ यूँ कर रहे हैं, बिल्कुल भी ऐसे नहीं करना, इससे आपकी फाउंडेशन उतर जाएगी, नीचे का कंसीलर फिर बाहर आएगा। इस तरह से फाउंडेशन अगर आप लगाएंगे ना, आपकी फाउंडेशन कभी भी ग्रे नहीं होएगी। थोड़ी देर बाद क्या होता है, फाउंडेशन ऑक्सीडाइज हो जाती है और ग्रे ग्रे हो जाता है, किसी का ब्लैक हो जाता है, मतलब फाउंडेशन का कलर नहीं ना हमने चूज़ किया वो था। और पूरा जो हमारा स्किन होता है ना वो इवन टोन नहीं होती। काफ़ी ज़्यादा लोगों के साथ मतलब इशू होता है, उनको डार्क सर्कल्स हैं, पिगमेंटेशन है, बहुत इशू होते हैं। इसके बाद आपने पाउडर अप्लाई करना है एंड जो आपकी बेस है ना वो बिल्कुल रेडी हो जाएगी। इस तरह से जो आपकी बेस है ना, एक तो वो बहुत ज़्यादा हाई कवरेज आएगी और ये बहुत देर तक स्किन पे रहेगी। तो ये फाउंडेशन का सही तरीका है। सो, अगर आप लोगों की फाउंडेशन बहुत ज़्यादा लाइट शेड में आ गई है तो आप ऑरेंज करेक्टर मिक्स करके उसको अपने स्किन के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। ग्रीन कलर, मतलब सारे शेड्स ऐसे हैं कि आप अपनी हर तरह की फाउंडेशन को सेट कर सकते हैं, फेस प्रॉब्लम्स को भी हाइड कर सकते हैं, डार्क सर्कल्स को, एक्नी को, हर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। सो ये काफ़ी बेस्ट है। सो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो give this video huge thumbs up and thank you so much for watching. Take care, अल्लाह हाफिज़।